Physics का बोर्ड का पेपर है 4 मार्च 2024 को। मैं यहाँ पर अवेलेबल हूँ अपने बच्चों को उन 10 वेरी इंपॉर्टेंट डेरिवेशंस के बारे में बात करने के लिए जिनको करना परम इंपॉर्टेंट है। आइए अपनी जर्नी को शुरू करते हैं, 10 DERIVATION के बारे में बात करते हैं, बट उससे पहले जरा बोर्ड के पेपर को समझते हैं। Physics के बोर्ड्स का पेपर का जो ब्रेकअप है, अगर आप ध्यान दोगे तो तीन कैटेगरीज में बांटा जा सकता है, जहाँ पर 38% क्वेश्चंस थ्योरेटिकल होते हैं, इनमें DERIVATION नहीं है। 40% पेपर आपका न्यूमेरिकल होता है और बाकी बचा 22% पेपर DERIVATION का होता है, जो कि अराउंड 16 नंबर की आती है DERIVATION। इवन दो ये 16 नंबर की DERIVATION है जो कि केवल 22% है, लेकिन मेरे बच्चे इस DERIVATION के प्रोसेस में आपको ये 22% लेके जाता है 38% की डिटेल्ड पढ़ाई की तरफ। जब आप इन दोनों को क्रैक कर लेते हो, फिर आता है न्यूमेरिकल का part. Don't worry, we will discuss about each and every part, but अगर आपको न्यूमेरिकल के बारे में हेल्प लेनी है, अगर आपको बोर्ड्स के न्यूमेरिकल का अप्रोच समझना है, तो सबसे पहला काम है हमें सब्सक्राइब करना। और हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पर डलवा दिया। ध्यान देना मेरे बच्चे, टेलीग्राम चैनल पे हर रोज रात को 12 से 1 के बीच में एक पीडीएफ आती है, जिसमें मैं कुछ क्वेश्चंस देता हूँ अपने बच्चों को। उन क्वेश्चंस को हम अगले 30 दिनों तक करेंगे। अभी ऑलरेडी हम डे नंबर 18 पे पहुँच चुके हैं। इवन दो आप टेलीग्राम चैनल पे जाएँगे तो सारे डेटा आपको मिल जाएँगे, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएँगे। इवन जो हमारा हर वीक में जो एक बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट होता है उसके टेस्ट पेपर ही मिल जाएँगे। Coming back to the video, ध्यान रखिए केवल 22 नंबर, केवल 22% का है DERIVATION, दैट इज ओनली 16 नंबर। 16 नंबर ओनली नहीं होते फर्स्ट ऑफ ऑल। दूसरी बात, ये वो 22 नंबर हैं, ये वो 22% है जिसकी तैयारी आपको थ्योरी में डिटेल्ड फोड़ू बनाएगी। फिर आएँगे न्यूमेरिकल पे, न्यूमेरिकल हलवा आएगा, डोंट वरी, इवन हम हर पेपर को प्रिडिक्ट कर सकते हैं न्यूमेरिकल कौन कौन सा आएगा। अब हमने क्या किया है, इन DERIVATIONS के बारे में चर्चा करने वाले हैं, और जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है, 10 सबसे जबरदस्त DERIVATION की हम चर्चा करेंगे। और क्यों ना उन चर्चा करते समय उनकी एक प्रायोरिटी रखें मेरे बच्चे, यानी कि सबसे पहले हम शुरू करेंगे अपने DERIVATION को देना रैंक। तो आपके सामने है रैंक नंबर 10 का बंदा, रैंक नंबर 10 का DERIVATION। मैंने कोशिश करी है इस फॉर्मेट को मेंटेन करने की जहाँ पर आपके पास एक रैंक होगी। Rank means the better the rank the important the DERIVATION। Moreover DERIVATION किस चैप्टर से है और चैप्टर का नाम क्या है और DERIVATION की कहानी क्या है।
पहला DERIVATION जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, even it is important for NEET examinations and JEE examinations, भैया जी it is the nuclear density के बारे में बात करनी है। आपको शायद याद होगा कि nuclear density is independent of your atomic mass number. इसका प्रूफ बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर यह है आपका रैंक नंबर 10, हलवा सवाल है, हलवा DERIVATION है, पढ़ के रखिए, इंपॉर्टेंट। फिर आता है आपका रैंक नंबर 2, chapter number most important chapter current electricity से। इस चैप्टर में बहुत सारी DERIVATION है, बहुत सारी, और इसमें भाई साहब ने रैंक 1 2 3 पायदान पे भी कहीं ना कहीं ये अवेलेबल है। करंट इलेक्ट्रिसिटी का सबसे हलवा DERIVATION रैंक नंबर 9 पर है, जो कि relation between current and drift velocity है। याद रखिए ये DERIVATION बहुत इंपॉर्टेंट है। आई बराबर एन ई ए वी डी, इसे भी याद रखिएगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा जब आप DERIVATION करिएगा आई बराबर एन ई ए वी डी, तो याद रखिएगा जे वेक्टर और ई वेक्टर के साथ में आपके पास एक कंडक्टिविटी की भी DERIVATION आती है। ये भी इंपॉर्टेंट है, specially important for JEE means, mains and NEET, लेकिन अभी हम अपने, अ, वीडियो को boards के लिए मेंटेन रखेंगे आगे। I hope DERIVATION आप लिख भी रहे हैं पेन पेपर लेकर के। मैं आपको ये बता रहा हूं कि ये स्लाइड आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम पर, जिसका लिंक नीचे दिया गया है। बट मेरे बच्चे लिखोगे तो फील करोगे, ये इंपॉर्टेंट है। आप पॉज करिए, DERIVATION को लिखिए और टिक मारिए, हाँ जी मुझे आता है, मुझे अच्छे से आता है, मैं आंख बंद करके भी मुझे सारा थॉट प्रोसेस समझ में आता है कि इस DERIVATION को हमें कैसे करना है, कैसे डिफाइन करना है, कैसे उसको फ्रेम करना है। कई बार बच्चे को आता तो DERIVATION है अच्छे से, लेकिन उसे boards के लेवल पे फ्रेम कैसे करना है वो भी मैं आपको हेल्प कर दूंगा। उसके लिए हम आगे बात करते हैं। Then आता है रैंक नंबर 8, चैप्टर है magnetic effects of current, a beautiful derivation regarding magnetic field due to a circular loop, और वो भी इसके एक्सिस पे। ना केवल ये DERIVATION इंपॉर्टेंट है, इसका एंड रिजल्ट फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पर JEE बोर्ड, सॉरी बोर्ड बहुत बार प्रश्न पूछता है, उसका ध्यान रखेंगे। Then आपका आ गया रैंक नंबर 7, जोरदार DERIVATION है। मैंने यहां पे 3 DERIVATION लिखे हैं, जाती नहीं कर रहा हूं, मुझे पता है कि DERIVATION कौन सा इंपॉर्टेंट है इसमें, लेकिन जब आप इस DERIVATION को कर रहे होगे तो it is requested मेरे बच्चे कि इन तीनों को करें। आएगा boards में अगर तो आएगा डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट विद की प्लेट जब इंसर्ट करते हो तो सी बराबर E naught A by D minus T plus T by K. Important, very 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 important, इसे कई बार कीजिए। आप मेरी कैपेसिटेंस वाली वीडियो रेफर कर सकते हैं, जहां पर मैंने most probable questions of capacitance already करा रखे हैं, जो JEE में भी आ सकते, आ सकते हैं और बोर्ड में भी आ सकते हैं और NEET में भी आएंगे। उसमें केवल ये फॉर्मूला आता था बच्चों को तो काफी क्वेश्चंस ऑलरेडी हिल जाते हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चे।
रैंक नंबर सिक्स पे हमारा आ गया है electric charge electric field chapter number one पर गॉस लॉ का जोरदार DERIVATION, जहाँ पर जहाँ पर कंडक्टिंग शेल के अंदर, ऊपर, बाहर आपको निकालनी है इलेक्ट्रिक फील्ड। गॉस लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, गॉस लॉ आपको पता होना चाहिए। अच्छा, वो मैक्सवेल ने कितने इक्वेशन दी थी, क्या इक्वेशन याद है? उनमें से एक इक्वेशन हमारी गॉस लॉ की भी है। Very good. Then comes the next chapter, rank number five. फिर से करंट इलेक्ट्रिसिटी आपको दिखाई देगा क्योंकि इसका वेटेज ज्यादा है और ये इंपॉर्टेंट DERIVATION है बेटा, ये DERIVATION एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है। This is mixing of cells wherein, याद है ना आपको एक, एक DERIVATION कराया गया होगा, ये E1 है, ये R1 है, ये E1 है, ये R1 है और ये भाई साहब E2 है और ये मेरे बच्चे R2 है। और इनको कंबाइन करके इफेक्टिव सेल क्या होगी, उसका इफेक्टिव ईएमएफ क्या होगा और उसकी इफेक्टिव रेजिस्टेंस क्या होगा। Very important for boards, extremely important. आपको DERIVATION सही से स्टेप्स में लिखना आना चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि मैं एक वीडियो बनाऊँ जिसमें ये पूरी 10 की 10 डेरिवेशंस में आपको एक ही वीडियो में लेस देन 30 मिनट्स की वीडियो होगी और आप पूरा का पूरा कंटेंट सारे DERIVATION एक बार रिवाइज कर पाओगे, उसके लिए प्लीज हमें लाइक करें, शेयर करो इस वीडियो को। जैसे ही इसमें अराउंड लेट्स से केवल 3000 व्यूज हो जाएँगे, I will release that video. तो भाई साहब शेयर करिए कि एकदम क्रिस्प वीडियो आपको अवेलेबल हो जाए। क्या आपको हैंड रिटन नोट्स भी चाहिए? Yes, Telegram channel, go to our Telegram channel, you will get everything. Hand written खतरनाक बोर्ड्स के notes as well as they are helpful for JEE and NEET. Then हम आगे बढ़ते हैं। भाई साहब रे ऑप्टिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, वेटेज काफी ज्यादा है और ये DERIVATION भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये DERIVATION है प्रिज्म की कहानी, जहाँ पर आपको mu is equal to sine bracket में याद करो a plus delta minimum by two upon sine A by two. इसका DERIVATION बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। बोर्ड में आने के चांसेस 95 प्लस परसेंट, ध्यान दीजिए, जरूर कीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट। जब इसको करा करो ना बेटा इस, इस DERIVATION को, तो डेल्टा के बारे में पूरे फॉर्मूले लिखा करो, ए के बारे में भी पूरे फॉर्मूले लिखा करो। याद करो डेल्टा का formula I plus E minus R one plus R two एक स्टेप में आता है। ए का फॉर्मूला ज्योमेट्री से R one plus R two आता है। ये प्रिज्म एक कहानी है जिसमें आपको ये फॉर्मूले भी हमेशा याद होने चाहिए। It will help you, numerical में भी बहुत हेल्प करेगा। बिन-, केवल भैया लोगों ने फॉर्मूला याद कर लिया, del mu is equal to sine of A plus delta minimum by two बटा साइन ए बाई टू, काम नहीं चलेगा इस फॉर्मूले से, केवल इस फॉर्मूले से काम नहीं चलेगा। ये फॉर्मूला तब हेल्पफुल है जब बेटा मेरे बच्चे को ये तीनों फॉर्मूले आते हैं, ध्यान देना। साथ में यही नहीं, साथ में डेल्टा और आई के बीच का कर्व याद है ना, ऐसे ऐसे बनता है जो कर्व, यहाँ पर डेल्टा मिनिमम है, यस, सब कुछ सिखा दूँगा मेरे बच्चे, बस लगे रहो, पढ़ते रहो। और अगर 65 के ऊपर लाना तो हलवा है भाई physics में, बस थोड़ी मेहनत चाहिए। थोड़ी कितनी सर? हमारे पास तो 50 दिन बचे, 50 भी नहीं बचे, 40 बचे हैं। physics भी करना है, केमिस्ट्री भी करना है, मैथ्स भी करना है, बायो भी करना है कुछ लोगों को, अंग्रेजी को भूल मत जाना। तो बेटा थोड़ा हमें फॉलो करो, पूरा boards का कंटेंट कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, हम इसी में मैनेज कराएँगे, शॉर्ट वीडियोस में खत्म करा देंगे सब कुछ। ध्यान दीजिए। Then आता है रैंक थ्री। अब आ गए हमारे तीन पहले, कहते हैं ना फर्स्ट सेकंड थर्ड वाले, तो तीसरे नंबर पर है जोरदार derivation ऑफ इन्फिनाइटली लॉन्ग। याद करिए, इन्फिनाइटली लॉन्ग वायर की वजह से डी दूरी पर जो मैग्नेटिक फील्ड होती है, गॉस सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है, वो निकालना। मेरे बच्चे इन्फिनाइट वाला है boards के लिए इंपॉर्टेंट, फाइनाइट वाला है JEE के लिए important, not even for, not even for, uh, NEET के लिए इंपॉर्टेंट। derivation आना चाहिए, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। और derivation के साथ फॉर्मूला जरूर याद रखिए। आगे बात करते हैं। तो भाई साहब हमारे सामने है रैंक नंबर टू पर जोरदार derivation, नाम है इसका लेंस मेकर्स फॉर्मूला। फॉर्मूला जब पढ़ना, फॉर्मूला डिराइव करना, रे डायग्राम सही से याद करना, कैसे बनाया जाता है उसकी कहानी समझना। और मेरे बच्चे रे ऑप्टिक्स की एक डिटेल हमने प्लेलिस्ट बना रखी है जहाँ पर आपको रे ऑप्टिक्स में इंपॉर्टेंट derivations क्या हैं उसको वीडियो मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में हम वो भी डलवा देंगे, प्लीज गो टू that. और आई बटन में भी वो अवेलेबल है। ठीक है मेरे बच्चे, ऑल the best, पढ़ते रहेंगे। लेंस मेकर्स फॉर्मूला पढ़ते समय एक प्रश्न को ध्यान रखना, जहाँ पर हम लेंस को जब एक मीडियम से किसी दूसरे मीडियम में लेके जाते हैं तो उसका बिहेवियर, उसकी फोकल लेंथ कैसे चेंज होती है। क्यों ना इस समय कमेंट करके ये बताया जाए। एक बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूँ, एक है लेंस और एक है कॉन्केव मिरर, दोनों एयर में है, उनकी फोकल लेंथ लेट से एफ है, एक की 10 सेंटीमीटर, एक की 10 सेंटीमीटर। दोनों को उठा करके एयर से उठा करके पानी में डाल दिया गया। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पानी का छोड़ दो, परेशान मत हो, सिंपल सा क्वेश्चन है, लेंस या मिरर किसमें से किसकी फोकल लेंथ चेंज होगी, लेंस की या मिरर की? प्लीज रिप्लाई कमेंट में। तो रैंक नंबर वन पे आता है हमारा prove the law of refraction using Huygens principle. हमारा रे ऑप्टिक्स का जोरदार derivation है। मेरे बच्चे मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, इवन मैंने यहाँ पे रिफ्रैक्शन का लिखा है, लेकिन पढ़ते समय रिफ्लेक्शन भी पढ़ लेना, वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये वो दस इंपॉर्टेंट derivation थे जो आपको हमेशा प्रायोरिटी पे याद करने चाहिए। इससे आपके साठ नंबर के प्लस नंबर आराम से आ जाएँगे। ऐसा कोई derivation इसमें नहीं है जो आप छोड़ने का सोच भी सके। और याद रहे तीन हजार व्यूज के बाद we will surely release the thirty minutes में सारा derivation, साथ में हैंड रिटन नोट्स भी। तो मेरे बच्चे सर साठ में तो मजा आ रहा है, लेकिन क्या सत्तर तक जाने के लिए कुछ और derivation भी पढ़ लें, क्योंकि हम JEE के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, हम NEET के लिए भी तैयारी कर रहे हैं, काफी बच्चे। तो जो बच्चे एक्स्ट्रा तैयारी कर रहे हैं और जो एक्स्ट्रा एज चाहते हैं, उनके लिए मैंने पाँच और इंपॉर्टेंट derivation रखे हैं, जो कि बेटा boards के लिए इंपॉर्टेंट तो हैं, लेकिन टॉप टेन में आने की थोड़ी औकात इनकी नहीं थी। पहला derivation आप देखिए एनर्जी एंड टॉर्क के बारे में है, डाइपोल जब इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा होता है चैप्टर नंबर वन पे। दूसरा है बेटा force on current carrying wire in external magnetic field में I L cross B वाला फॉर्मूला। फिर बेटा तीसरा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है लेकिन बेचारा दस के अंदर नहीं आ पाया, नाम है सेल्फ एंड म्यूचुअल इंडक्टेंस का derivation as well as the end result. The formula is very important. अगर आप बाई मिस्टेक, अगर आप बाई, मैं बहुत पढ़ना है सर, समय नहीं है, तो बेटा इनके फॉर्मूले जरूर पढ़ लेना, न्यूमेरिकल में हेल्प करेंगे, आई गारंटी this. Then आता है discussion of constructive and destructive interference, पूरी कहानी जो कैसे फेज डिफरेंस पर मैक्सिमा और मिनिमा डिपेंड करता है, उसका एक छोटा सा derivation करा रखा है मैंने, उसे जरूर कीजिए। अगर आप चाहते हैं उसका लिंक तो प्लीज कमेंट कीजिए, we will surely release that video to the open world. Last में half wave and full wave rectifier की बात होती है, और याद रखिए इस पर बहुत क्वेश्चन आते हैं, जरा एक क्वेश्चन का आंसर देना, हाफ वेव या फुल वेव दोनों में से किसकी फ्रीक्वेंसी डबल हो जाती है in as compare to the initial wave? Comment में आंसर कीजिए, कौन सा हाफ वेव में चेंज होती है या फुल वेव में, और चेंज होती है तो कितनी, डबल। तो मेरे बच्चे ये है आपका पूरा पंद्रह क्वेश्चंस का सेट। दस बहुत इंपॉर्टेंट है, पांच ठीक ठीक इंपॉर्टेंट है। मेरे बच्चों इनको पढ़ने में मैक्सिमम से मैक्सिमम चार घंटे लगते हैं। आप इन्हें डिटेल पढ़िए। इस पूरी स्लाइड को डाउनलोड करने के लिए टेलीग्राम पे जाइए, टेलीग्राम पे जाकर के हमारे, हमारे चैनल पे इस स्लाइड को डाउनलोड कर लीजिए। And please join that, subscribe करो, शेयर करो, लाइक करो। And at the end I just want to say all the best.